Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty फिफ्टी और bank nifty में क्या कुछ लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। एंड इसके अलावा हम बात करने वाले हैं दोस्तों कुछ intraday एंड swing stocks जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है। तो बने रहिए इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले कहना चाहूँगा आप लोग लाइक नहीं करते हैं, मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ, रिसर्च करता हूँ, तब जाके स्टॉक्स फाइंड आउट करके मैं लेके आता हूँ और आप वीडियो को लाइक करने में कंजूसी करते हैं। This is very bad. तो फटाफट लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं nifty फिफ्टी के बारे में। nifty फिफ्टी ने आज दोस्तों जो लो लगाया था करीब करीब 22,000 का लो लगाया था, उसके बाद क्या ज़बरदस्त यहाँ पे रिकवरी देखने को मिली है, करीब करीब 400 पॉइंट्स की यहाँ पे रिकवरी देखने को मिली है। अब दोस्तों कल हम देख सकते हैं इस जगह के आसपास अगर ओपन होता है तो अब सीधे सीधे जो लेवल्स हमें दिखाई पड़ेंगे वो 22,700 तक के लेवल्स इजीली हमें दिखाई पड़ सकते हैं। तो इस पर आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। सिमिलर दोस्तों अब बात कर लेते हैं nifty बैंक के बारे में। इसमें भी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी आज के दिन हमें देखने को मिली है। जो स्टार्टिंग में लो लगा था दोस्तों वो 47,300 का लो लगा था एंड इसके बाद जो रिकवरी आई है दोस्तों बहुत ज़बरदस्त सॉलिड रिकवरी आई है। 48,050 के आसपास ये जो है गया था। उसके बाद जो क्लोजिंग दी है वो 48,000 के नीचे ही दी है। अगर कल को दोस्तों ये 48,000 के लेवल यहाँ पे ब्रीच होते हैं या गैप अप ओपन होती है और इसको अगर ये सस्टेन कर जाती है तो दोस्तों एक शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रखी है। तो ये वाले लेवल्स ब्रीच होते ही ज़बरदस्त मोमेंटम हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि आपको 48,500 तक के लेवल्स इजीली यहाँ पे दिखाई पड़ सकते हैं। तो इस पर भी आप जो है नज़र बना के रख सकते हैं। एक बारी दोस्तों हम देख लेते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में हमने आज कहाँ कहाँ पे ट्रेड लिया था। सबसे पहले दोस्तों जो हमारा ट्रेड बनता है वो इस जगह पे बनता है दोस्तों। इस लेवल पे हमने जो पुट बाय किया था और इसमें बहुत ही अच्छा मोमेंटम हमने कैप्चर किया है। उसके बाद दोस्तों जब ये यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा था, ये चल पड़ा था, तो हमने इस हाफ कैंडल में जो है एक इसमें भी हमने एक छोटा सा यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट किया था। एंड दोस्तों थर्ड ट्रेड मैंने लिया था जब मार्केट यहाँ पे गिरने के बाद यहाँ पे बाउंस बैक लेती है और फिर जैसे ही यहाँ पे डब्लू पैटर्न बनता है और एक इनसाइड कैंडल के बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे निकलना स्टार्ट होता है तो यहाँ पे मेरी एक एंट्री बन गई थी। और मैं ज़्यादा नहीं दोस्तों, मैं सिर्फ इस लेवल तक इसको सस्टेन कर पाया क्योंकि इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो चुका था। ये पूरा कैप्चर मैंने नहीं किया है क्योंकि ज़्यादा लालच भी ठीक नहीं होता। एंड आप देख ही रहे हैं मार्केट तो इतनी ज़्यादा वॉलेटाइल थी तो इसमें रुक पाना इम्पॉसिबल था। तो दोस्तों कल हम देख लेते हैं कल के दिन क्या कुछ लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। अगर मान के चलो nifty बैंक इसी जोन में कहीं पे भी आपको ओपनिंग देती है, ठीक है, या फिर गैप अप ओपन होती है, तो आपको अगर ये लेवल्स जो हैं 48,000 के यहाँ पे सस्टेन हो जाते हैं, एटलीस्ट एक घंटे तक ये सस्टेन कर पाती है, फिर अपने डे हाई को ब्रेक करेगी, एक ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे हमें देखने को मिल सकती है। तो इस पे आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। एंड दोस्तों कहना चाहूँगा, अगर सीधा मान के चलो गैप डाउन उत्पन्न हो जाती है तो फिर यहाँ पे हमें प्राइस एक्शन देखना है कि क्या प्राइस एक्शन बनता है, उसके बिहाफ पे हमने जो यहाँ पे ट्रेडिंग करनी है। ना दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं, हमने रिसेंटली ही आपको कौन कौन से स्टॉक्स जो है स्टडी कराए थे, उनमें क्या कुछ मोमेंटम हमें देखने को मिली है। सबसे फर्स्ट stock है रेलटेल। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इस ट्रेंड लाइन के बारे में आपको डिस्कस किया था। आज जो है यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है, अपने आप को सस्टेन कर रही है। अगर कल को ये निकलता है तो आपको intraday प्लस स्विंग दोनों में अच्छी मोमेंटम यहाँ पे दिखाई पड़ सकती है, तो इस पर आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। नेक्स्ट stock दोस्तों हैप्पी फॉगिंग्स, मैंने आपको तीन से चार दिन पहले आपको स्टडी कराया था, आप जाके देख सकते हैं वीडियो में। इस जोन के आसपास मैंने स्टडी कराया था, जब ये बार बार क्या कर रहा था, यहाँ पे इसको ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था। तो फाइनली आज इसने बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ पे बना के दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पे करीब करीब दोस्तों इसने जो है साढ़े सात परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी बना के दिया हुआ है। और जिस प्रकार से एक माराबुजू यहाँ पे कैंडल बनी हुई है, इसके बाद एक इनसाइड कैंडल बननी चाहिए। उसके बाद दोस्तों जैसे ये ब्रेक होती है, ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे कंटिन्यू देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट stock है दोस्तों रोटो पंप्स। ये stock मैंने आपको Telegram चैनल पे शेयर किया था स्टडी पर्पज़ के लिए, तब ये stock जो है 458 के आसपास ट्रेड करा रहा था। उसके बाद दोस्तों इसमें क्या ज़बरदस्त मोमेंटम आई है, करीब करीब तीन परसेंट का रिटर्न हमें बना के दिया हुआ है। इसने जो हाई लगाया था 472 के आसपास का हाई लगाया है। आई होप आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। एंड, एंड सबसे मेन चीज़ जो है दोस्तों कि आपने क्या कुछ इससे लर्निंग ली है। लर्निंग लेना बहुत ज़रूरी, सीखना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों कहना चाहूँगा, अगर आप भी ऐसे ही सीखना चाहते हैं कि intraday में जो स्टॉक्स कैसे सिलेक्शन करते हैं, मुझे कैसे पता चलता है कि स्टॉक्स में मोमेंटम आने वाली होती है, तभी मैं आपको जो है यहाँ पे शेयर करता हूँ कि इसको एक बार आप इस पर नज़र रख सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए बहुत कड़ी मेहनत लगती है, जो कि मैंने अपने पिछले चार पाँच सालों में अपनी मेहनत को यहाँ पे इम्प्रूव किया है। और जो भी मैंने मार्केट से सीखा है, मैंने बहुत बड़े-बड़े लोगों के कोर्स भी किए हैं और मैंने बुक्स भी पढ़ी हैं, तो मुझे जो एक्सपीरियंस है उसके बेस पे ही मैं जो है आपको स्टडी कराता हूँ। एंड आपको भी अगर शॉर्ट टाइम में, लॉन्ग टर्म में तो आप सीख सकते हैं, मार्केट से भी सीख सकते हैं, ठोकर खा खा के सीख सकते हैं, पैसे गवा कर सीख सकते हैं, चार पाँच साल में आप अपने आप भी सीख सकते हैं मार्केट से, नो प्रॉब्लम। बट अगर आप बिना पैसे वेस्ट किए और आप जल्द से जल्द सीखना चाहते हैं तो दोस्तों डेफिनेटली आपको एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट कर देनी चाहिए, जो कि आपके माइंड के ऊपर इन्वेस्टमेंट होने वाली है। करीब फाइव थाउजेंड के आसपास का अमाउंट है हमारे कोर्स का, तो आप जाके उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कुछ और नए स्टॉक्स जिनमें एक अच्छी मोमेंटम हमें दिखाई पड़ सकती है। सबसे फर्स्ट stock है एक्साइड इंडस्ट्रीज। आप देख सकते हैं दोस्तों 260 के आसपास मैंने आपको स्टडी कराया था जुलाई 2023 में। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त रिटर्न इसने बना के दिया हुआ है, करीब 86% का रिटर्न यहाँ पे बना के दिया हुआ है।
ये 86 परसेंट का दोस्तों कहने के लिए आसान है, बट कहना चाहूँगा इसमें कन्विक्शंस प्लस पेशेंस बहुत ज़रूरी होता है, तभी जाके एक बहुत सॉलिड रिटर्न बनता है, अदरवाइज़ कोई रिटर्न यहाँ पे नहीं बन सकता। अब दोस्तों इसमें एक दोबारा से हमें एक बहुत ही अच्छा पैटर्न नज़र आ रहा है जो कि मेरा एक फेवरेट पैटर्न है। यहाँ पे एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है। तो जैसे यहाँ पे क्या होगा, ब्रेकआउट होगा, एक ज़बरदस्त मोमेंटम हमें इस तरीके की यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं, इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं एंड अपने एंड पे इसको स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों, हरिसंस मलयालम आप देख सकते हैं मैंने 147 के आसपास स्टडी कराया था एंड उसके बाद क्या रिटर्न दिया इसने, करीब करीब 215 के आसपास का हाई लगाया है। अभी उसके बाद दोस्तों उसने जो प्राइस ने यहाँ पे गिरावट की है, वापस से इसी जोन में आ गया था, फिर से वापस रिकवरी होना स्टार्ट हो चुका है। अभी अगर हम देखना चाहेंगे तो एक यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है दोस्तों, इस ट्रेंड लाइन के आसपास आके बार बार ये क्या कर रहा है, रिजेक्शन ले रहा है। अब जैसे ये क्या करेगा, यहाँ पे ब्रेकआउट देगा, ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे मिल सकती है, तो इस पर भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों, टैक्स मैकोरेल, ये हमारा intraday प्लस स्विंग दोनों के लिए रहने वाला है। अगर आपको intraday में यहाँ पे मोमेंटम मिलता है तो आप intraday में भी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, अदरवाइज आप swing trading में भी इसको स्टडी कर सकते हैं। ये वाले लेवल्स दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। जैसे ये 192 को यहाँ पे क्रॉस करेगा, आपको एक ज़बरदस्त मोमेंटम एटलीस्ट यहाँ तक दिखाई पड़ सकती है एंड अगर ये भी सस्टेन करके निकालता है तो एक ज़बरदस्त मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रह सकती है, तो इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। Last but not the least, e Mudra limited, आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने 500 के आसपास इसको स्टडी कराया था इस लेवल पे, और उसके बाद क्या ज़बरदस्त मोमेंटम इसने जो बना के दिया हुआ है। एंड उसके बाद दोस्तों ये क्या कर रहा है, अपने आप को कंसोलिडेशन कर रहा है। इस तरीके से एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न यहाँ पे भी बना हुआ है, इसका ब्रेकआउट ऑलरेडी दोस्तों दे चुका है। और यहाँ पे अब हम देख सकते हैं जैसे ही इस हाई को ये ब्रेक करेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं बार बार जो रिजेक्शन आ रखी है, इस रिजेक्शन को जैसे यहाँ पे निकालेगा, एक ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे पेंडिंग है, तो इसको भी आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। एंड दोस्तों कहना चाहूँगा, अगर आपने किसी भी स्टॉक्स में बाय या सेलिंग करनी है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लें, क्योंकि यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज से बनाई जाती है। एंड दोस्तों लास्ट में यही कहना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें and share this video all to your friends. Thank you so much, thanks for watching.